किद्यान सपनों की उडान पहाडी कन्या गिरीश लेकप नाजिया जाबिन प्रकाशक प्रथम बुक्स पहाडी लड़की गिरीश जर्ने के किनारे था उसका घर जंगली मुर्गे की बांग पर नीन खुलती थी उसकी इस पहाड से उस पहाड घूमा करती थी वे बादनों की ओर हाद बढ़ा कर खेला करती थी वे जंगल के सब पशु पक्षी उनके साथ ली नाच गाकर उसके दिन बीतते थे जंगली फूलों की माला उसे बहुत पसंद थी एक शाम को गिरीश माला गोथ रही थी अचानक से उसे शोर सुनाई पड़ा पागल हाती आया है सब डर के मारे यहां वहां भागने लगे पर गिरीश धीरे धीरे आगे भढने लगी अपने पिता से बोली हाती को भूक लगी है आप केले लेकर आईए उसके बाद गिरीश हाती को केले फिकर देने लगी और हाती से लौट जाने के लिए बोली गिरीश का साहस देख कर सब हैरान हो गए हाती अपनी सून से पानी डालने लगा गिरीश अपनी बनाई हुई माला हाती को दे देती है हाती घने जंगल के तरफ लौट जाता है जरने के केनारे पर धोल बजने लगते हैं सब खुशी से नाच उठते हैं तो प्यारे बच्चों कैसी लगी आपको पहाड़ी करने गिरीश की कहानी आशा करती हूँ आपको यह कहानी पसंद आई होगी मैं आप सबसे जल्द मिलूंगी एक और मज़ेदार कहानी के साथ लेकिन तब तक आप सुनते रहिए किडियान सपनों की उडान